ऐसा खतरनाक और डरा देने वाला अनुभव मुझे जीवन में कभी नहीं हुआ था खेर जैसे तैसे कदम बढ़ाते हुए मैं कॉलेज के और बढ़ने लगा पता नहीं था कि भूत ऐसा अनुभव देते हैं पर रुको, वो कोई भूत तो यकीनन नहीं था वो एक जनानी आवास थी पता नहीं क्यों मैं उस आवास को दिमाग से नहीं निकाल पा रहा था मन ये मानने को तयार नहीं था कि वहाँ कोई भूत या प्रेतनी थी कहीं ये किसी की शरारत तो नहीं पर इस रास्ते पे तो मेरी सिवा कोई जाता भी नहीं इस पर तो मैं ही कितने लोगों के मना करने के बाद भी आता जाता था कुछ तो रहस्य मैं था इसमें जैसे जैसे मैं वहाँ से दूर हो रहा था वैसे वैसे चमतकारिक रूप से मौसम साफ होता जा रहा था और कॉलेज पहुचकर तो मैं आश्यरे में पढ़ गया कहीं से कहीं तक किसी बरसात या आंधी का नाम हो निशान तक नहीं था उफ ये सब क्या है कैसा रहस्य है अब मेरे सर में बहुत तेज दर्ध होने लग गया था मैं सीधे स्टाफ रूम में पहुचा गनीमत थी कि अभी कोई आया नहीं था वरना मेरी हालत देखकर पक्का नसीहतों का एक दौर चालू हो जाता खेर मैंने चुपचाप हीटर चालू कर अपनी सीट के पुष्ट पर सर टिकाया और आक बंद कर ये सब भूलने की कोशिश करने लगा कपड़े तो खेर की ले ही थे लेकिन उन्हें पहने रहने के अलावा कोई दूसरा रास्ता ना था आखिर किसकी थी वो जानाना आवाज क्या वो किसी की शरारत हो सकती थी अगर हाँ तो वो रहसे मैं पक्षी और उसकी चीख और वो अंडा और उसका काला बद्बुदार द्रव्य वो सब क्या था चानने के लिए बने रही अगले भाग में कहानी चल रही है वो रास्ता